दोस्तों किसी भी मोबाइल को कैसे अपडेट करते हैं इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूं। मोबाइल को समय समय पर अगर आप अपडेट करोगे तो कभी भी हैंग नहीं करेगा, हमेशा नया जैसा रहेगा, ना कभी स्लो चलेगा। यहाँ तक कि गेम खेलते समय आपको अच्छे से अच्छे परफॉर्मेंस मिलेंगे। तो अपने मोबाइल को समय समय पर अपडेट करोगे। कई लोगों के फ़ोन में अपडेट आ जाता है पर अपडेट ही नहीं करते। अब भाई अपने मोबाइल को अपडेट नहीं करोगे ना तो भाई आपका फ़ोन हैंग तो करेगा करेगा, उसके साथ साथ वायरस भी आ जाएगा और आपका फ़ोन स्लो हो जाएगा, वायरस आ जाएगा, फ़ोन जल्दी ख़राब हो जाएगा। मान लीजिए कोई ऐसा ऐप आ गया और आपका पूरा फ़ोन का डाटा लीक हो जाए, तो इससे अच्छा है समय समय पर आपको अपने मोबाइल को अपडेट करते रहना है। तो कैसे आप अपने मोबाइल को अपडेट करोगे जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कंटिन्यू कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन को अपडेट करोगे। सब कुछ इस वीडियो में आपको step by step live proof करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उसके लिए दोस्तों हम बताएंगे कि आपके फ़ोन के अंदर दो तरह का अपडेट होता है। एक आपके फ़ोन का एप्लीकेशन का, ये पचास साठ जो एप्लीकेशन होते हैं ना इसका अपडेट होता है, क्योंकि हम सबके अंदर जो ये पचास साठ एप्लीकेशन होते हैं दोस्तों हर एक दिन दो चार एप्लीकेशन का अपडेट आते रहता है। और एक हमारे फ़ोन का सेटिंग में अपडेट होता है, सॉफ्टवेयर का अपडेट होता है। तो कैसे अपडेट करेंगे सब कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम आपको आपके एप्लीकेशन का अपडेट बताएंगे कि आप अपने फ़ोन का एप्लीकेशन का अपडेट कैसे करोगे। उसके लिए दोस्तों आपको प्ले क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। जब प्ले स्टोर को ओपन करेंगे यहाँ प्रोफाइल लोगो है, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे एक सेटिंग है मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का, इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है अपडेट्स अवेलेबल, यहाँ पे चार अपडेट्स पेंडिंग दिखा रहा है, यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे हमको अपडेट करना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऐसे ऐसे क्लिक करेंगे, ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी हमारा अपडेट होना शुरू हो गया। यहाँ ऑल पे क्लिक करेंगे तो ऑल अपडेट होना शुरू हो जाएगा। अपडेट करने से पहले दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर इंटरनेट डेटा होना जरूर चाहिए और आपके फ़ोन की बैटरी कम से कम साठ से सत्तर परसेंट चार्ज होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे हमारा दो एप्लीकेशन अपडेट हो रहा है। उसके बाद यहाँ से हम बैक जा रहे हैं, बैक जा रहे हैं, ठीक है, बैक जा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट कैसे करेंगे, उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब सेटिंग को ओपन करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है software update. इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सर्चिंग लेगा, सर्चिंग लेगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख रहा है वर्जन अप टू डेट। हमारा फ़ोन ऑलरेडी अपडेट है, आपका फ़ोन अपडेट नहीं होगा तो यहाँ पे लिखेगा दो से एम बी, छः से एम बी।
आठ सौ एम बी ऐसे लिखेगा, चाहे एक हज़ार एम बी, एक जी बी, दो जी बी लिखेगा, तो उतना जी बी आप रिचार्ज करा करा लीजिएगा अपने फ़ोन में, और नहीं तो वाईफाई होगा तो ठीक होगा। यहाँ पे फ्यूचर है, फ्यूचर पे क्लिक करेंगे, आपका फ़ोन ऑलरेडी अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा, उसके बाद ऑन हो जाएगा, उसके बाद आपका फ़ोन पानी की तरह चलेगा। जिस तरह से आपने गाड़ी को सर्विसिंग कराते हो तो आपका कितना गाड़ी अच्छा चलता है, स्मोक चलता है, उसी तरह आपका फ़ोन भी चलेगा। तो दोस्तों वीडियो में हम इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारे वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो।